हालो फ्रेंड नमस्टे वेलकम बैक वंस अगेन और माई चैनल कैसे हो आप लोग दोस्तों आज फिर से आप लोग लेकर कहीं हो एक बहुत ही पहत्रिन मेकप टुटोरियल दोस्तों शादियों का सीजन चल रहा है और इसलिए मैंने सोचा क्यों नहीं एक ऐसा मेकप टुटोर पोड़ा वीडियों जरूर देखेगा तो जादा बाते ना करते हैं आज का यह वीडियो नमस्कार दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें इस गहंति के आइकन को तो दबाएं All Select करें हमारी सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो दोस्तों सबसे पहले मेकप करने के लिए अपने फेस को मुश्राइज जरूर करें जिससे आपका फेस लॉंग लास्टिंग तक हाइटरेट रहेगा और ट्राइज नहीं होगा इसके लिए मैंने यहां थियोली का वीटमीन सी सिरम लिया हुआ है जितने भी प्रड़क्ट में यूज कर रही हूँ सबका पॉर्चेज लिंक आपको रिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और उसके लिए मैंने होटो को भी बहुत ही अच्छे से मुष्राइज कर लिया है और फिर यहां पे कलरबार का मेरा आईब्रो पैंसिल है उससे अपने आईब्रो को बहुत ही अच्छे से से सेट करेंगे सबसे पहले स्टेप में क्योंकि सम्टाइम्स क्या होता है लाइब्रो तो काफी अच्छे से यहां पर मेरा भ्राउन शेड है уसकषे अच्छे से ब्रश हो शेल ब्लेंड करिए क्या होगा जितने भी आपने ब्रश में लगाया है वो सारे बहुत ही अच्छा मेरा जो है कंसीलर है तो उसकी मदद से अपने आइब्रो को सुंदर थोड़ा शेप देखने के लिए काफी अच्छी से इसको शेप देंगे और इसे आइब्रो बहुत ही सुंद ब्लेंडर की मदद से तो आप यहां पर चाहे तो किसी भी पतले वाले ब्रश की मदद से इसको ब्लेंड कर सकते हैं और मैं कमफर्टेबल हूँ इसलिए मैं इसी मदद से ब्लेंड करती हूँ तो यहां पर आइब्रो को करने के बाद जो है एक अलग सा लूक आएगा आप दोनों आइब्रो में यहां पर फर्क देख सकते हैं तो दोनों पर मैंने कर लिया है और उसके कलर बार का ही हमारे पास यह कॉम्पैक पॉडर है जिससे क्या होगा यह कंसिलर जो मैंने लगाया है उसको बहुत अच्छे से सेट करेंगे और इसके उपर फिर्ट अपने आई तो जो आउटर कॉर्णर और और इनर कॉर्णर पर सबसे पहले हमने है इसको भर लेना है आई प्रो को ब्रश में लेकर किसको वहां पर रख ले सिंपली और फिर उसको अंदर की और पुलाउट करेंगे यानिकि एक क्रीज लाइन की और इसको खीचेंगे एक बहुत ही तो यह से मैंने दोनों आई कॉर्णर दोनों के आउटर कॉर्णर होता आँखों का उसको इस तरह से लगा लेंगे सबसे पहले और फिर उसको ब्रश की मदद से दोनों तरफ से खीचेंगे बीच में तो एक क्रीज जैसा बनेगा और बहुत ही इफेक्ट ग्रेट होगा जो बीच वाला बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि अच्छे इस कटाकि ऑछ यहां अपैक्याम मेरा पॉफ्ट प्राइमर है थो प्राइमर हम अपने फेस में लगा लेते हैं प्राइमर लगाएमर लगाने मेक sigu मेक बहुत ही जादा देर बाहता है लाइनलासिंग रहता आपको पता ही होगा तो डसकी स्कीन के लोग जरूर ट्राइ करें फिट में का 330 नम्मर शेड करकी फिंगर टिप की मदद से उसको बहुत यह ज्यादा असान है तो क्या इसतमाल करते हैं इसका ऐक अलग डूट्रियल है मेरी चैनल पर जरूर चेकट आउट करें जरूर देख सूरह वादा यहां टी जाया है , यहां प्र निए मंदूर करेंगे से फिर करने हैं और यहां परको लगा आपे जाब मुद्य yeah to go Nee , लगा की एलगा लिए तो नाको को भी लगा लिया तो नाको को पर या फिर मेरा मैंने लिया है Concealer NY Bae का, तो बहुत ही अच्छे से Center of Face को हम हाईलाइट करेंगे इसकी मदद से, और इससे क्या होगा आँखों के नीचे या फिर होटों के अगल बगल में जादर डाक सकल, या काला है तो उसकी मदद से Concealer की मदद से इसको बहुत ही अच्छे स है और फिर बहुत ही अच्छे से, यहां पर मैंने ब्लेंड कर लेना है यूटीब लेंडर की मदद से, इसकी जगा ब्रश का इस्तमाल कर सकते हैं कलर बार का से, हमने लिया हुआ है इसकी मदद से बहुत ही अच्छे से, हम सेट करेंगे यहां पर सबसे पहले हमने जो कलर लिया हुआ था, दोनों कलर जो है जो मैंने आपको डाइनेमो कलर बताया है वो कलर लेंगे और लोर लेशन के आउटर कॉर्णर और इनर कॉर्णर पर लगा के और फिर अंदर के और की अच्छा के लिया हुआ है और बीच में सेम हमने मैजस्टी कलर लिया हो था वो गलर लगाते हैं तो बहुत ही बढ़िया सा इफ्ट क्रेट हो जाएका जरूर करेए इब लुट ओ और फिर यहां पर हमने सेम आइशेडो मेंसे लिया हुआ हा है गोल्डन स्टेट कर के कलर पर नाफ इस बहुत ही अच्छा पना निचे जो बॉंस सबिखना konkre contar और आंखो को को और उसको हालाइट करेंगे और मैंने लिया हुआ एक बहुत है बेल बोस्टा का काजल है अकार मैं अपने फोडार लाइन पर लाइनर कब दो सब्सक्राइब मोटा नहीं हलका पतला करके लगाएंगे तो विंग लाइनर लगाना बहुत ही असान है इसका एक कलर वीडियो टुटोरियल आपको मेरी चैनल पर है अब जरूर देखे इस तरह से विंग लाइनर क्रेट करते है बहुत ही अच्छे से हम आय लाइनर लगाएंगे टैनल लगाना बहुत ही इजी है और फिर ब्लैक शेड जो है आई शेड़ पैलेट में से ब्लैक शेड लेकर के एक जो है ट्रडिशनल लुक क्रेट होता है ब्लैक शेड लोवर लैश लेंड पे डाल देते हैं और फिर उसकाद यहां पे अपने उपर का जो लैश है उसको मस्कारा करेंगे मस्कारा लगाने के बाद ही हम यहां पे फॉल्स लैसेज का इस्तमाल करेंगे और लोवर लैशन पे भी हम मस्कारा कर लेंगे और इससे थोरा सा आँख अलग सा एक खुबचरत सा दिखेगा ज़रूर मस्कारा करें और मस्कारा करने के बाद जो है उपर का जो लैशेस है वहां पर हम लाएंगे फेक लैसे यानि की फॉल्स लैसे अगर आप फॉल्स लैस लगाना नहीं जानती है जिसका एक अलग वीडियो टुटोरियल आपको मेरी चैनल पर मिले बाद जरूर देखे और वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एक वाज जरूर देखना ना भूले तो बस लगा लिया हमने दोनों आंखों पे फॉस लेसिस आंखों का कम्प्लीट मिकप हो चुका है पारी आती है फेस के लिए तो फेस मी हम चलते हैं फेस में थोड़ा सा मों एक करेंगे तो यहां पर मैंने लिया हुआ है वह बहुत ही अच्छा है Contour Type का ही है Contour Potter उसकी मज़ से इसको में बहुत एचा Warmth एड़ किया है तो काफी अचा से पूरी Face में इससे Warmth एड़ करें इससे इक अलग सा Effect Create होगा और फिर उसके बाद Blush करेंगे Blush यहां पर मेरा Color War का बहुत एचा Blush है लगा लेते हैं और फिर हाइलाइटर के लिए हमारा कलरवार का ही बहुत सुन्दर हाइलाइटर है वो लगा लेते हैं तो गालों की ऊपर आखों के ऊपर लगा लिया अलड़ी मैंने नांकों की ऊपर फोरहेट पे और फिर जीन वगरा पे लगा लेते हैं तो यह हमारा फेस म के हिसाब से मैंने लिप्स्टिक लिया है लेकिन हलका सा डलक हो गया है इसको थोड़ा से light करने के लिए मैं यहां पर एनवाई बेगी का यह सब लगा लिया है, इक अलगसा क्रेट हुआ है लूक आप देखिए, बहुत ही सुन्दर है, बहुत ही ऐलिगेंट है, आप किसी भी पार्टी फंक्षन में इस तरह से जा सकते हो, इस तरह से ड्रेस अप करें, इंडियन वेडिंग में अगर अब जार है तो इस तरह की का बिंदी लगा ये और फिर सारी पहनिये या फिर लहंगा पहनिये, किसी भी ड्रेस के साथ ये वाला लूक मैच खाएगा, तो बहुत ही खुबसरत है, बहुत ही अच्छा है, अगर आपका स्कीन डाक है, तो जो मैंने पोड़क्स बताया है, उसका लिंक आपको से मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तर तक के लिए टेक कियो, बबाई, थैंक्स वर वाचिंग,